आरोपी ने जो कुछ किया है गलत किया है इसने, बहुत गलत किया है, क्योंकि समाज की बेटी हमारी बेटी,
हाँ। हम्म। कि साक्षी के जो आरोपी है उसको कड़ी से कड़ी सजा
कड़ी से कड़ी सजा दो। हम तो कहते हैं कि हम मुस्लिम हैं और वो भी मेरी बेटी है, ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
हम तो कहते हैं ऐसे आदमी को तो फांसी पर लटका दिया जाए। हाँ तो बिल्कुल बिल्कुल, इस माहौल से निकाल के बेच बाच के ना मैं कहीं अंत में जाके ले लूँ, अपनी ज़िंदगी बसर करूँ, नमक रोटी चटनी रोटी खा के इज्जत से जीऊँ।
हाँ, आप मुस्लिम हो कैसी बात कर रहे हैं? हम्म। को सताया।
अब जो भी हो जिसने जैसा करा वैसा तो भरेगा ही वो।
ये नहीं पूछ रहे कि ये लाई कहाँ से, दिया कौन।
हम्म। नमस्कार, मैं शिखा सिंह। अभी मैं उत्तरी पश्चिम दिल्ली के शाहबाज डेयरी के पास खड़ी हूँ। यहाँ पे आप ये क्रॉस का निशान अगर देखेंगे तो ये वो जगह है, ये वो स्पॉट है जहाँ पे साहिल ने साक्षी की हत्या की थी। अब आज क्योंकि चार पाँच दिन बीत चुके हैं, टीवी मीडिया पे लोग दिखा रहे हैं, हिंदू मुस्लिम का एंगल ले रहे हैं, बहुत सारी तमाम आपको हम यहाँ से दिखाएंगे, बहुत सारी तमाम चीज़ें टीवी मीडिया पे दिख रही है। यहाँ पे देखिए, यहाँ से वहाँ तक, और ये अगर आप सामने में देखेंगे तो संकट मोचन का मंदिर है। अब हम ये जैसा कि आपको बताया कि ये वही जगह है जहाँ पे साक्षी को मारा गया था। आपका नाम क्या है सर?
नाम मोहम्मद शबूल है मैम।
आप क्या, क्योंकि आप मुस्लिम हैं और आपने टीवी को देख, टीवी में देखा होगा, तो आप क्या आरोपी को बचाना चाहते हैं या आरोपी ने सही किया है क्या?
जी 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 जी। नहीं मैम, आरोपी ने जो कुछ किया है गलत किया है इसने, बहुत गलत किया है, क्योंकि समाज की बेटी हमारी बेटी, समझे?
हाँ। हम्म। हम्म।
जो गलत किया तो गलत को गलत ही कहेंगे, सही तो नहीं कहेंगे मैम, समझे?
हम्म हम्म हम्म। थोड़ा
चाहे वो हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो।
हम्म, थोड़ा थोड़ा नीचे आकर।
और ये राजनीति वाले तो हिंदू मुस्लिम लेके चल रहे हैं, ये गलत बात है।
हाँ। हम्म।
मुजरिम को सजा के बदले सजा दीजिए, इन जी जी उनको इंसाफ दीजिए।
हम्म। हिंदू मुस्लिम। हाँ।
बेटी है, हमारी भी बेटी है वो, हम भी यहाँ के नागरिक हैं, यहाँ के रहने वाले हैं मैम।
हम्म। हम्म।
जो इस तरह का घटना है, मैन बात का है कि यहाँ साधन जो शासन है ना वो ठीक नहीं है, यहाँ का माहौल ठीक नहीं है।
शासन क्या यहीं का या पूरी दिल्ली का?
ये नहीं, दिल्ली का नहीं कह सकते, यहाँ का ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ के जो क्राइम ज़्यादा होते हैं।
यहाँ। अच्छा।
हाँ
हाँ, पहले भी मुस्कान एक लड़की थी, उसका भी हो गया, दो लड़के को भी मार के फेंक दिया गया।
जी जी जी, बहुत बहुत यहाँ एक तो एक तो यहाँ का शासन ये है कि पुलिस वाले जो है, अगर शासन सही हो ना तो इस तरह का क्राइम नहीं होगा।
हाँ। हाँ। हाँ।
जो घटनाएं होती है जो
क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए पुलिस को ताकि ये सारे जो घटना है ये कंट्रोल में आ सके?
भाई वो तो बस आजकल क्या है, पैसे के पीछे भागते हैं।
हाँ।
हाँ, बस पैसे चाहिए, कहाँ से उसको पैसे आना चाहिए, कैसे? अगर देखिए हम छोटा मोटा काम करके अपने बच्चे की परवरिश करते हैं और आए दिन परेशान करते हैं उसको, पुलिस परेशान करती है, उसको पैसे चाहिए।
हम्म। कौन परेशान करते हैं? किस बात के पैसे?
पैसे वही कि आप रो, ये रोड पे करते हो, फला करते हो, ठिन्ना करते हो, हटाओ, इसका परमिशन है, ये है, वो उल्टा सीधा बात।
तो सिर्फ आप ही के साथ करते हैं, हिंदुओं के साथ भी?
सबके भाई सबके साथ, एक हिंदू के साथ या मुस्लिम के साथ नहीं कहते हैं, उनको तो बस यही है।
अच्छा। हम्म। सर दो मिनट इधर आइए।
समझे? उल्टे सीधे काम का ये उसको और ये ये शासन के वजह से ही बढ़ावा होता है।
हम्म।
अगर शासन सही हो ना,
नहीं, कुछ लोग टीवी पे अगर आप खबर देखेंगे तो वहाँ पे आपको दिखेगा कि टीवी वाले दिखा रहे हैं कि गले में, हाथ में कलावा पहने हुए, गले में रुद्राक्ष पहने हुए साहिल था। तो लोग कह रहे हैं कि लड़की को गुमराह किया गया है, फंसाया गया है।
देखिए लड़की भी यहीं की थी और लड़का भी यहीं का था।
हम्म।
उसको पता था कि ये मुस्लिम है तो उसे तो दिल लगानी नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ जो है ना ऐसी घटनाएं हमेशा होती रहती है।
मुस्लिम। नहीं सही। हाँ।
वो जात पात नहीं देखती कि ये हिंदू है या मुस्लिम है।
हाँ।
चाहे अगर मतलब मुस्लिम की लड़की अगर गैब में चली जाती तो वो भी ये नहीं करते हैं, और वो मुस्लिम की लड़की और हिंदू की लड़की अगर मुस्लिम में आ जाती है तो हम ये नहीं कर सकते मैम।
नहीं करते। हम्म।
यहाँ का सिस्टम है अजीब है, क्या किया जाए। बोलिएगा तो वो यहाँ के जो है ना लड़के लफंगे सब, वो आपको घर घुस के मारेगा।
हम्म। किस बात को लेके?
यही बात को लेके कि अगर उसको अच्छा रास्ता बताई कि बेटा इस तरह का काम मत करो, अच्छा काम करो।
हाँ। कहा जाता है यहाँ पे नशा पानी बहुत बहुत।
नशा पानी तो बहुत है मैम, हाँ बहुत, सट्टा जुआ नशा ये सब तो खुला आम है, खुला आम, समझे, खुला आम है।
हम्म। तो आपको, आप ये मान रहे हैं कि साक्षी के जो आरोपी है उसको कड़ी से कड़ी सजा मिले?
कड़ी से कड़ी सजा दो। हम तो कहते हैं कि हम मुस्लिम हैं और वो भी मेरी बेटी है, ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
हम तो कहते हैं ऐसे आदमी को तो फांसी पर लटका दिया जाए।
हाँ, बीस बार चाकू।
और, और मेन बात है, मुजरिम को जहां से पकड़ा गया वहीं शूट कर देना चाहिए था।
हम्म। शूट कर देना चाहिए।
हेडक्वार्टर जहां शूट, बिल्कुल बिल्कुल मुस्लिम हो कैसे कहते हैं कि उस, उस बंदे को वहीं पर शूट कर देना चाहिए था, उसको पकड़ के नहीं लाना चाहिए था, और उसके साथ सेल्फी नहीं लेना चाहिए था, उसके साथ फोटो नहीं खिंचाना चाहिए था, उसको वहीं शूट कर देना चाहिए था।
आप मुस्लिम हो कैसी बात कर रहे हैं? हाँ। हम्म। हम्म।
जान के बदले जान, खून के बदले खून। इस तरह मेरे बच्चे को मारा है, हमको भी बहुत दर्द, बहुत अफसोस आया, बहुत अफसोस आया। बेदर्दी के तरह पत्थर से मारना, चाकू मारना, इस तरह इसको तरपा तरपा के मारना।
लेकिन लेकिन यहाँ से तमाम लोग जब उसको मारा जा रहा था तो यहाँ से तमाम लोग यहाँ से जा रहे थे, किसी ने बचाया नहीं?
मैम कोई नहीं बचाता है, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख।
हाँ।
हम घी फीस जाएंगे, हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, रोजी रोटी नहीं कमाएंगे तो खाएंगे कहाँ से?
हाँ। आपको भी डर लगता है ऐसा?
क्यों नहीं डर लगेगा मैम?
आप रहते तो बचाते?
यहाँ तो मैं तो सोचता हूँ कि जो भी मकान मिला है सरकार ने मुझे दिया है, तो मैंने सोचता हूँ कि इस माहौल से निकाल के बेच बाच के ना मैं कहीं अंत में जाके ले लूँ, अपनी ज़िंदगी बसर करूँ, नमक रोटी चटनी रोटी खा के इज्जत से जीऊँ।
हम्म। हम्म।
यहाँ बहुत परेशान है मैम, एक हम ही नहीं है, यहाँ हर कौम परेशान है, हर कौम परेशान है।
हम्म। हम्म।
ये हिंदू मुस्लिम तो राजनीति लोग करते हैं ना, ये गलत करते हैं, ये बहुत गलत करते हैं।
इनके बात से हाँ। हाँ। नहीं, जो लव जिहाद का भी आजकल लगातार लव जिहाद लव जिहाद हो रहा है, सिर्फ इसी का मामला नहीं है, और भी तमाम मामले हैं कि लव जिहाद। आप लोग क्या ऐसा बोलते हैं?
मैम लड़की लोग को डेयरी में लड़की, एक तो माँ बाप बेचारे रोजी रोटी में चले जाते हैं, माँ बाप रोजी रोटी में चले जाते हैं, और लड़कियां लोग क्या करती हैं, एक एक के पास, सुनिए ना, एक एक के पास कम से कम दस दस गोल्ड फ्रेंड होते हैं उसके।
हम्म। हम्म। ये एक सवाल, एक सवाल, इधर आइए। हम्म, इधर आइए। कोई बात नहीं। हाँ।
लड़के के पास गर्लफ्रेंड होती बॉयफ्रेंड हाँ बॉय
लड़की के पास होते हैं, लड़के के पास होते हैं। हाँ भाई क्या बताए, बहुत कहना ना कि इस डेयरी का माहौल बहुत ख़राब है।
अच्छा दस और पंद्रह साल की लड़की भी थी।
अब देखिए पंद्रह साल के लड़के, कोई उम्र है उसकी?
हम्म, कहीं ना कहीं माँ बाप की भी गलती।
माँ बाप की सोलह आना माँ बाप की गलती है।
हम्म
माँ बाप को बस लड़की पैसे ला रही है, बड़े बड़े बढ़िया बढ़िया मोबाइल ले के दिख रही है, ये नहीं पूछ रही कि ये लाई कहाँ से, दिया कौन, किसके साथ रात रात भर रहती हो, किसके साथ अब दस दस दिन तक गायब रहती हो, बोलना चाहिए ना।
हम्म हम्म। हाँ तो यहाँ पे एक महिला है हम इनसे बात करें।
फिर
इधर आइए इधर आइए। तो आपको लगता है हम्म हम्म
सच बात कोई नहीं कहेगा, समझे? बोलना चाहिए। बच्चों पे भी कड़ाई रखिए कि बेटा इस तरह का काम मत करो।
हम्म। यहाँ पे लगभग चार पाँच दिनों से ये देख सकते हैं ये घर तोड़ा जा रहा है और यहाँ पे ये लोग जो है ये मजदूर हैं यहाँ पे मजदूरी करते हैं घर तोड़ रहे हैं। इनसे हम बात करेंगे कि जिस दिन ये सारी मामले हुए थे उस दिन आप लोग कहाँ थे?
ये तो रात में कांड हुआ है हम तो छः बजे काम करके चले जाते हैं अपने घर।
रात में कितने बजे का मामला है ये?
ये पौने नौ बजे के टाइम नहीं यहाँ ताला मार के हम तो भाग जाते हैं उधर रहते हैं किशन कॉलोनी में प्रहलादपुर के पास।
उस समय आप नहीं थे? हम्म। अच्छा। और जब सुबह हुई तो आप लोगों ने जाना होगा इस बात को?
यहाँ फिर हम आए ही नहीं ना।
आई नहीं?
जब यहाँ पता लगा कि यहाँ मर्डर हो गया तो फिर हम क्या करते हैं यहाँ पे यहाँ काम मीडिया वाले चल रहे थे बहुत सारे तो इस मारे फिर हमने काम बंदी कर दिया था अब ये कल से करें।
हाँ हाँ। अच्छा तो जो इसके साथ हुआ है लड़की के साथ क्या लव जिहाद हुआ है इसके साथ?
हाँ जी। अब ये हम नहीं बता सकते मैम आपको।
नहीं आपको क्या लग रहा है मुस्लिम लड़का था हिंदू लड़की को फंसाया?
अब जो भी हो जिसने जैसा करा वैसा तो भरेगा ही वो चाहे सज़ा फांसी हो चाहे कुछ भी हो जै, जै, जैसा करेगा वैसा भरेगा वो।
हाँ आप क्या कहेंगे? अच्छा कुछ नहीं कहेंगे। तो आपने देखा कि ये लोग जो हैं कह रहे हैं वो जब उनसे बात की हम वो मुस्लिम युवक थे उन्होंने कहा कि आरोपी जो है साहिल उसको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए।
बस इतना ही कह सकते।
एक बार हम फिर से वो स्पॉट आपको दिखाएँगे जहाँ पे साक्षी का मर्डर हुआ था, जहाँ पे लगभग 20 बार उसको चाकुओं से मारा गया था, सर पे ईंटें फेंके गए थे और यही वो जगह है। ये आप क्रॉस का निशान देख रहे हैं, ब्लू कलर के क्रॉस के निशान पे यहीं पे साक्षी को मारा गया था। हालाँकि जब मुस्लिम व्यक्ति से हमने बात की तो उन्होंने कहा कि हिंदू मुस्लिम का एंगल ना दे के अगर आरोपी को तुरंत मार दिया जाए, ऐसा कोई कानून बनाया जाए जिसमें अगर आरोपी इस तरीके की हरकत करता है तो उसको सूसन मतलब तुरंत सूट का ऑर्डर मिलना चाहिए, तुरंत सूट कर देना चाहिए ऐसे आरोपी को, या फिर उसको तुरंत चार से पाँच दिन में फांसी देनी चाहिए। आप लोगों की इस पूरी खबर पे क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। धन्यवाद।